देखो question है, जही advance 2012 का, यह question हम मान के चलते हैं, मेरे को ना आता नहीं है, कुछ भी नहीं आता है, लेकिन बहुत simple सा मेरे को basic concept पता है, हम उसके अधार पर solve करेंगा, ठीक है, तो यह देखो question है, the locus of the mids point of the quad of contact of tangents drawn from points lying on the straight line, 4x-5y is equal to 20 to the circle x square plus y square is equal to 9, देखो diagram बनाते हैं, 9 का, जिसका radius 3 unit है, और center का है, origin है, अब आप देखो, इस line से हमें tangent draw करना है, 4x-5y is equal to 20, तो एक particular point मान लेते हैं, जो कि हम horizontal x-axis पर मानेंगे, तो y coordinates 0 हो जाएगा, तो x coordinate कितना आजाएगा, जो y is equal to 0 रखेंगे, तो 4x is equal to 20, तो x is equal to 5 आजाएगा, यह line पर यह point exist कर रहा है तो इसलिए न, भाई, 4x-5y is equal to 20 पर यह point exist कर रहा है, ठीक, आप यहां से tangent draw करो, ठीक है, यह tangent हमने draw किया, ठीक, यह tangent हमने draw किया, अब, अब क्या है, chord of contact का पूछ रहा है, यह, अब आप देखो, due to symmetry, आप कहा सकते हो, chord of contact बिल्कुल x-axis पर ही लाई करेगा, ठीक है, तो अब, midpoint, chord of contact का, बिल्कुल x-axis पर ही लाई करेगा, यह, अब का point 0, 0 है, ठीक है, अब, आप देखो, इसमें क्या कह रहा है, कि इसका, लोकस क्या होगा, तो आप देखो, option number, अगर हम, ए देखें, तो यहां से, क्या आएगा, y-coordinate 0 हो, 20x-30x is equal to 36x is equal to 0, तो इसको निकाल होते हैं, chord of contact का, length कितना होगा, अब, आप देखो, यह, ऐसे कर रहा है, ठीक, तो, यह, थ्री units है, ठीक, यह, टोटल 5 units आपको मिला, तो यह, कितना हो जागा, 4 units, भाई, यह, पर्पेंडिकुलर होता है, न, यह, ठीक है, यह, पर्पेंडिकुलर होगा, तो इसलिए, यह, यह, अब, आप देखो, यह, वाला length हम निकाल लेते हैं, जब पूरे triangle का area लिखें, तो half, 3 into 4 लिखेंगे, यह triangle का area हम निकाल लेंगे, ठीक, तो एक बार base किसको माना, 3 को माना, और height 4 बन गया, अब एक बार base इसे माने, तो height यह निकल जाएगा, न, तो base कितना है, 5 unit, तो half, 5, और height हमें निकालना है, यह वाली height, ठीक, तो आप यहां से देख लो, कितना आ गया, height is equal to 12 बटा 5, यह पूरा length कितना आ गया, 12, जो कि 2.4 है, यह, यह 2.4 है, height इसका, ठीक, अब आप देखो, इस angle को theta को हो, ठीक, तो sin theta is equal to, बनेर वाले triangle में क्या हो जाएगा, perpendicular upon hypotenuse, is equal to, sorry, tan theta लिख लो, tan theta, tan theta is equal to perpendicular upon base, which is equal to perpendicular छोटे वाले triangle में 2.4 upon यह length, base, ठीक, इसलिए किया था कि हमको यह length चाहिए था, तो यह 0.6 हो गया, तो b is equal to क्या हो गया, 1.8, इसका मतलब, इसका coordinates जो है, हमारे पास क्या आ गया, 1.8, 0, ठीक है, अब option match करा लो, option number a, option number a करो गए, तो 20x square, minus 36x, is equal to 0, क्यों, y coordinate 0 है, तो x is equal to 0, और x is equal to 1.8 आया, देखो, यह match कर रहा है, ठीक है, option number b चेक करो, तो क्या जागा, 20x square, plus 36x, match नहीं करेगा, भाई, minus 1.8, तो b नहीं हुआ, अब similarly, option c, चेक करेंगे, तो देखो, 36x square, minus 20x, बिल्कुल भी नहीं आएगा, भाई, 1.8 के बराबर, option d, चेक करो, तो option d, क्या हो जाएगा, 36x square, plus 26, and 20x is equal to 0, बिल्कुल भी नहीं 1.8 आएगा, तो देखो, सिर्फ और सिर्फ, option a में आया, 0.1.8, तो इसलिए, इसका correct option कौन सा हो जाएगा, option number a, तो इस कदर इसको solve करना था, correct option, option number a, बीना हमने, कोई formula लगाए, सिर्फ और सिर्फ इस question को आसान बनाने के लिए किया हमने ऐसा, ठीक है, conventional तरीका से आपको किताब में दीख जाएगा, लेकिन हमने इसलिए इस question को इस तरीके से solve किया, ताकि आपकी visualization बढ़े, और आप कोई भी question को बहुत confidence के साथ approach करें,